Hello students, welcome back to my channel, this side Siddhi and आज हम लोग करेंगे अपने सेकंड हमारा आज की ये क्लास होगी जिसमें हम लोग Book and Author की ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारी ये सीरीज चल रही है जिसमें मैं आपके साथ एंशिएंट, मेडिएवल, मॉडर्न और वर्ल्ड हिस्ट्री के कुछ important books and author discuss करूंगी। अगर आप DELHI UNIVERSITY, JNU, BHU, Jamia, AU किसी भी यूनिवर्सिटी से ENTRANCE EXAM की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आपके जो ENTRANCE EXAM होता है books and Author से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं मोस्टली आपके DELHI UNIVERSITY में। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिसने भी मेरी इसकी जो पहली क्लास मैंने ली थी वो वीडियो ना देखी हो तो आप playlist में जाके चेकआउट कर सकते हैं, नहीं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग उस वीडियो को जाके ज़रूर देखना, क्योंकि जितने books and Author मैं आपको कराऊंगी आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आपसे देखने को मिलेंगे। क्लियर हो गया? तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर करो। स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरीके से आपके एग्जाम में books and Author से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये है आज का आपका पहला बुक और ये क्वेश्चन। तो मैं आपको यहाँ पे Book and Author करा रही हूँ, उसके बाद मैं स्टूडेंट आने वाली वीडियोस में इससे बेस्ड क्वेश्चंस भी कराऊंगी। तो उसके लिए पहले हम कुछ books and Author याद कर लेते हैं। लाइक आप पहला देख सकते हैं the political economy of the Raj. तो ये बुक किसने लिखी थी? बी आर टॉमलिंसन ने। तो बी आर टॉमलिंसन की ये बुक है the political economy of the Raj. इस बार जो मैं आपके लिए books and Author लेकर के आई हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अलग है। इससे पहले भी मैं ऑलरेडी books and Author की playlist बना चुकी हूँ, अगर आपने वो नहीं देखी है तो जाके देखो। बहुत सारे books and Author Indian history और वर्ल्ड हिस्ट्री के करवा रखे हैं। अदरवाइज अब मैं एक नए लेकर के आई हूँ और भी नए नए जितने भी Books Author आपके हिस्ट्री के मैं यहाँ पे करवाने वाली हूँ। चाहे आप ENTRANCE EXAM की तैयारी कर रहे हो, कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, टीचिंग एग्जाम की, हिस्ट्री के आपकी जितने भी Books Author मैं करा सकती हूँ ना उतने ज़्यादा कराऊंगी। पूरे यूट्यूब चैनल पे आपको ये सीरीज़ कहीं नहीं मिलेगी, इतने Books Author आपको देखने को नहीं मिलेंगे जितने आपको मेरे चैनल पे देखने को मिलने वाले हैं। तो उसके लिए अपडेट रहें, मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कर लें और मेरे साथ बने रहें। तो पहला आपको समझ में आ गया political economy of the Raj जो है ये बुक किसने लिखी थी? बी आर टॉमलिंसन ने लिखी थी। नेक्स्ट बुक की बात करूंगी the art of war in medieval India. तो ये एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए कि art of war medieval India की किताब जो है वो किसने लिखी थी, तो ये लिखी थी जगदीश सरकार ने। नेक्स्ट बुक की बात करूंगी borders and boundaries women I Indian partition. तो ये बुक लिखी थी रितु मेनन ने। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये बुक ही, इसके नाम भी कितने बड़े बड़े हैं। अगर आपके ENTRANCE EXAM में ये Books आता है तो आप लोग सोचते हैं ये Books हम कैसे याद करें, कहाँ से आ गए ये बुक, हमें तो पता ही नहीं है। इसीलिए कह रही हूँ तो जो भी मैं आपको यहाँ पे करा रही हूँ अभी से कर लो, क्योंकि नेक्स्ट ईयर आप लोगों का ENTRANCE EXAM बहुत ही जल्दी होगा, जून जुलाई में ही ENTRANCE EXAM आपके होने वाले हैं, तो अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दो। इसलिए मैंने ये सीरीज अभी से स्टार्ट कर दी है ताकि आपके ENTRANCE EXAM आने तक आप लोगों को सारे BOOKS and AUTHORS अच्छे से याद हो जाए, ठीक है। तो ये तीन BOOKS and AUTHORS आप लोग समझ गए। नेक्स्ट बुक की बात करूंगी चलो जहाजी। तो चलो जहाजी की बुक किसने लिखी थी? बृजलाल ने। नेक्स्ट होगी आपकी नवरत्न। तो नवरत्न की जो किताब लिखी थी वो किसने लिखी थी? वीर सेन ने लिखी थी। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे नेक्स्ट ऑथर के BOOKS की। नेक्स्ट आप लोग देख सकते हैं फॉरिगिन आर रीजन, ये बुक है सुल्तान ट्रेड और पिलग्रिम इन गुजरात। तो ये बुक क्या है? समीरा शेख ने लिखी थी। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे आर्यन डिबेट, तो आर्यन डिबेट की जो किताब लिखी गई थी वो किसने लिखी थी? थॉमस ट्रॉपमैन ने। नेक्स्ट है आपका जोमर ग्रामर। तो जोमर व्याकरण की किताब किसने लिखी थी? कमलेश्वरी ने लिखी थी। क्लियर हो गया। नेक्स्ट है आपका वीर सोलियाम। तो वीर सोलियाम की जो बुक है किसने लिखी थी? बौद्ध मित्र। तो वीर सोलियाम ने क्या लिखी थी? बौद्ध मित्र लिखी थी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूंगी जयादित्य और वामन, यहाँ पर आप थोड़ा ये इंटरचेंज हो गया तो याद रखना ये आपके राइटर्स है, उनकी बुक है काशिका वृत्ति। तो जयादित्य और वामन की ये आपकी बुक देख सकते हो, काशिका वृत्ति इन्होंने लिखी थी। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे वाक्य पद्य। तो वाक्य पद्य की जो किताब है ये किसने लिखी थी? भर्तृहरि ने लिखी थी। तो इस तरीके से आपके एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो अभी मैं आपको क्या करा रही हूँ, अभी हम कुछ चार से पांच यहाँ पे मैं BOOKS and AUTHORS की वीडियोस कराऊंगी। BOOKS and AUTHORS के लिए हमारा ये सेशन चलेगा। उसके बाद स्टूडेंट मैं आपके लिए क्या लेकर आऊंगी, क्वेश्चंस लेकर के आऊंगी, ठीक है, कि किस तरीके से आपके एग्जाम में BOOKS and AUTHORS से क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैच दी फॉलोइंग के थ्रू, ठीक है। कोई भी जिस जिस भी तरीके से जितना भी पैटर्न से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे क्वेश्चन उस तरीके से एक मैं क्वेश्चंस की वीडियो लेकर के आऊंगी। लेकिन उससे पहले आपको ये जितने भी मैं यहाँ पे BOOKS and AUTHORS करा रही हूँ इसको याद कर लो, अच्छे से प्रैक्टिस कर लो ताकि आप वो उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए, ठीक है। उसके बाद हम वीडियो जो लेकर के आएंगे, मैं आपको ये पहले से इसलिए बता रही हूँ, जो भी मेरे चैनल पे नए हो तो ध्यान से समझ लो। अभी मैं आपको BOOKS and AUTHORS करा रही हूँ, इसके बाद मैं बताऊंगी ये बुक जो है वो किस लैंग्वेज में लिखी गई थी, जो कि आपके एग्जाम में पूछी जाती है। उसके बाद ये बुक क्या है, ये एक पोयम है या फिर एक ये ड्रामा है, ये आपके एग्जाम में आता है, ठीक है, या फिर ये ड्रामेटिक है या फिर ये एक नॉवल है, आपके एग्जाम में ये भी पूछे जाते हैं। तो ये सब कुछ मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में बताने वाली हूँ। साथ ही साथ मैं बताऊंगी कि ये जो BOOKS हैं इन BOOKS के सब्जेक्ट क्या है, इस बुक में क्या बताया गया था, क्योंकि अगर आपने प्रीवियस ईयर उठाया होगा तो आपने देखा होगा BOOKS and AUTHORS के अलावा जो भी उनकी लैंग्वेजेस होती हैं, ठीक है, वो किस सब्जेक्ट पे बेस्ड है, यहाँ से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसीलिए BOOKS and AUTHORS तैयार कर रहे हो तो सिर्फ सिर्फ राइटर और बुक ही याद करना सफिशिएंट नहीं होता, जो भी याद और भी पॉइंट्स हैं वो भी याद करना ज़रूरी होता है। तो डेली मैं आपको यही बोलूँगी, आप लोग ancient medieval modern world history पढ़ो, लेकिन Book and Author को कम से कम जितना मैं आपको वीडियो में books and Author करा रही हूँ डेली आप इतना तो पढ़ लो। इसलिए मैं ज़्यादा लेकर नहीं आती, कम लेकर आती हूँ, ताकि आप जब भी मैं ये books and Author की वीडियो लेके आऊँ, अगर आपने इतना भी पढ़ लिया ना एक दिन में तो भी सफिशियंट होगा आपके ENTRANCE EXAM तक, ठीक है। इतनी बातें ज़रूर मानना ताकि आपके आने वाले ENTRANCE EXAM में books and Author से क्वेश्चन आए तो फुल मार्क्स आपके ज़रूर आएंगे। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बुक की बात करेंगे राजकाहिनी। तो राजकाहिनी की बात मैं करूँ तो ये बुक लिखी थी अबन ठाकुर ने। नेक्स्ट बुक है तारीख फिरोज शाही और फतवे जहांगीरी। मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि तारीख फिरोज शाही और फतवे जहांदारी की जो बुक है किसने लिखी थी? जियाउद्दीन बर्नी ने। तो जियाउद्दीन की दो बुक है जो आपको याद रखनी है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बुक की बात करेंगे लुबाब उल अल्बाब। तो लुबाब उल अल्बाब जो है वो किसने लिखी थी? जहरुद्दीन नस्र मोहम्मद औफी ने, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करूंगी तूती नामा। तो तूती नामा की ये बुक लिखी थी जिया नक्सवी ने। और नेक्स्ट है आपका फुतवस सलातीन, ये बुक लिखी थी इस्लामी ने। तो एक बात मैं आप सबको बता दूं, मुझसे बहुत से स्टूडेंट पूछते हैं कि मैम Book and Author के लिए कौन सी बुक खरीद लें, कहाँ से करें। तो स्टूडेंट ये सिर्फ एक ही बुक से कर नहीं पाएंगे, ऐसी कोई कि एक ही बुक खरीद ली और ये सारे books and Author हो गए, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो आपको ये जितने भी मैं books and Author करा अलग अलग जगहों से मैं आपको कराती हूँ, तब तक ही एक ही जगह, ताकि आप लोग ईजिली से कर पाओ। तो उसीलिए आपको बोल रही हूँ मेरे चैनल पे बने रहो, सीरीज में जितने books and Author कराऊंगी वहीं से आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंटली जितने भी मैं आपको इंडियन हिस्ट्री के कराऊंगी, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री का मतलब है आपके जो एंशिएंट होते हैं, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत, एंशिएंट मेडिएवल और Modern History के जितने भी यहाँ पर मैं आपको books and Author कराऊंगी इन्हीं में से आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। रही बात आपकी वर्ल्ड हिस्ट्री की, तो वर्ल्ड हिस्ट्री के भी मैक्सिमम Book and Author मैं कवर अप कराने की पूरी कोशिश करूंगी जितना मैं करा सकूं, ठीक है। लेकिन आपको Ancient Medieval Modern History के books and Author जितना मेरी वीडियो में देख लोगे ना सफिशिएंट है, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। चाहे आप चेकआउट कर लो, लास्ट ईयर भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो जितने भी books and Author कराए ना वो मेरी playlist चेकआउट करोगे, उसमें वो सारे Book and Author आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर हो गया। तो इस बार मैं कुछ और नए नए books and Author लेकर आई हूँ ताकि आप लोग ये सब भी कर सको। आप लोग देख रहे हो कि इस बार थोड़े बड़े बड़े भी हैं, लाइक तारीख फिरोज शाही, फतवा जहांगीरी, फतवा सलातीन, इसलिए बोल रही हूँ ये आपको कहीं नहीं मिलने वाला, किसी भी चैनल पे नहीं मिलेगा इतने books and Author जितने आपको हिस्ट्री के यहाँ मिलने वाले हैं। चाहे आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो भी ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। हिस्ट्री के इतने books and Author मैं आपको करा दूंगी ना इस चैनल पे कि आप लोग किसी भी एग्जाम में बैठो books and Author से क्वेश्चन जरूर करके आएंगे। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बुक की बात करेंगे तबकात नासिरी की बुक। तो ये लिखी थी मिनाज सराज ने।
नेक्स्ट बुक की बात करूंगी बाबरनामा। तो बाबरनामा किसने लिखी थी? बाबर ने लिखी थी। नेक्स्ट मैं बात करूंगी हुमायूं नामा। हुमायूं नामा की किताब आप सभी जानते हैं गुलबदन बेगम। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रिपीटेड आता है, लेकिन यहाँ पे बच्चे क्या गलती करते कि हुमायूं नामा है, मैंने यहाँ पर एक क्वेश्चन भी डाला था एक बार, तो हुमायूं नामा मैंने पूछा था, तो बच्चों ने मैं कुछ ने बहुत से ने क्या किया था, लिखा था कि हुमायूं नामा हुमायूं ने ही लिखी है, तो स्टूडेंट ये आंसर हो जाता है गलत, वो गुलबदन बेगम ने लिखी है, इसलिए ये वाला बुक एंड ऑथर मैंने यहाँ पे लिखा है ताकि आपको मैं आपकी गलती बता सकूं कि हुमायूं नामा है वो गुलबदन बेगम ने लिखा है। बाबरनामा एक सिर्फ बाबरनामा है और एक जहांगीर है, ठीक है, ये दोनों हैं जिन्होंने अपनी बुक खुद लिखी थी, अपनी बायोग्राफी जो आप लोग देखोगे इन्होंने खुद लिखी थी। बाकी हुमायूं, अकबर, ये सब की बात मैं करूं, इन सब ने अपनी बुक खुद नहीं लिखी थी। अकबरनामा भी मैं बात करूं वो भी अबुल फजल ने लिखी थी। तो सिर्फ बाबर और जहांगीर है जिसने अपनी बुक खुद लिखी थी, बाकी जितने भी हैं उन्होंने अपनी बुक खुद नहीं लिखी थी। क्लियर हो गया? तो ये सारे पॉइंट याद रखने हैं। आगे बात करूंगी विनय पत्रिका की। तो विनय पत्रिका की ये किताब किसने लिखी थी? तुलसीदास ने लिखी थी। नेक्स्ट है यंग इंडिया, तो ये सभी जानते होंगे। तो यंग इंडिया के जो राइटर हैं वो कौन है? लेखक है महात्मा गांधी जी। क्लियर हो गया? नेक्स्ट हम बात करेंगे काव्य मीमांसा। तो काव्य मीमांसा की बुक किसने लिखी थी? राजशेखर ने लिखी थी। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट ऑथर की बात करूंगी लाइफ डिवाइन की। लाइफ डिवाइन लिखी थी अरविंद घोष ने। नेक्स्ट है अ सूटेबल बॉय, या सूटेबल बॉय के राइटर कौन है? विक्रम सेठ हैं। गाइड की अगर बुक की बात करूंगी तो वो लिखी थी आर के नारायण जी ने। नेक्स्ट ऑथर की बात करेंगे हितोपदेश। हितोपदेश की जो किताब है किसने लिखी थी? नारायण पंडित, ठीक है, नारायण पंडित है ये, ये आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। सत्यार्थ प्रकाश की बुक देखोगे तो ये लिखी थी दयानंद सरस्वती ने, ठीक है, दयानंद सरस्वती ने ये सत्यार्थ प्रकाश की ये बुक लिखी थी इन्होंने। देखा, तो जितना मैं आपको क्या बता रही हूँ, जितना मैं आपको एक वीडियो में बुक एंड ऑथर करा रही हूँ, आपको इसको डेली याद करना है। बाकी आप अपने हिस्ट्री के लिए पढ़ते रहिए डेली, जो भी आप टॉपिक पढ़ रहे हैं, लेकिन बुक एंड ऑथर जितना मैं आपको एक वीडियो में कराती हूँ आपको इतना करना है। मेरे नेक्स्ट वीडियो आने तक इन बुक एंड ऑथर को अच्छे से याद कर लेना है, इतना कर लेना तभी आप बुक एंड ऑथर अपने एग्जाम में क्रैक कर पाएंगे। क्लियर हो गया? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक एंड ऑथर थे। आज की क्लास में इतने ही रखूंगी, आपको इतना काम है, इतने बुक ऑथर याद कर लो। इससे मैं आगे कोशिश करूंगी, मैं यही कि आपसे मैं यही ट्राई करूंगी कि आपको ये बुक ऑथर कराने के बाद मेरे Telegram Channel पे इनसे ही बेस्ड आपसे क्वेश्चन करूंगी, ठीक है। तो अच्छे से याद कर लो ताकि आपका वहां पे आप गलत ना करो। उसके लिए मेरे Telegram Channel पर जुड़ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, दोनों Telegram Channel को ज्वाइन करो, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक शेयर करो। मेरे चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आए इस सीरीज में जुड़ जाओ, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आए। आज की क्लास कैसी लगी, वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताना।
आप लोग अपना रिस्पॉन्स, अपना प्यार ऐसे ही अच्छे से दिखाइए, मेरे साथ बनाए रखें, तो मैं आपके लिए एक से अच्छे से अच्छे और जल्दी से जल्दी वीडियोस लेकर के आ पाऊंगी। बस सपोर्ट आपका चाहिए जो आप हमेशा मेरे साथ बनाए रखना। ओके, तो चलिए आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। कितने Books ऑथर पहले से आपको पता थे, कितने याद हो गए, ये सब कुछ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही। Thank you for watching.